आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
निम्न के प्रसार में x रहित पद ज्ञात कीजिए। इसमें ये हमें बहुपद दिया गया है, वर्गमूल x बटे तीन जमा वर्गमूल तीन बटे दो एक्स की दो उस पूरे की घात दस। इसके लिए हमारे पास सूत्र क्या होता है? टी आर प्लस एक बराबर एन सी आर ए की घात एन माइनस आर और बी की घात आर। एन का मान हमें इसमें कितना दिया हुआ है? दस। सी आर ए की जगह क्या है इसमें? वर्गमूल x, मतलब क्या हुआ इसका? x की घात एक बटे दो बटे में वर्गमूल तीन, मतलब तीन की घात एक बटे दो। अब इसकी घात में क्या लिखेंगे? एन माइनस आर, मतलब दस माइनस आर. बी की जगह क्या है इसमें? तीन की घात एक बटे दो बटे में दो एक्स की घात दो, इसकी घात में क्या लिखेंगे? आर. अब इसको हल करेंगे तो क्या होगा? दस सी आर एक्स की घात दस माइनस आर बटे दो। जैसा कि हमें पता है घात के ऊपर अगर घात हो तो वो गुणा हो जाती है। इसी प्रकार तीन की घात में क्या आ गया? दस माइनस आर बटे दो, और यहाँ पर तीन की घात हो गई आर बटे दो, और नीचे जो दो है उसकी घात में आर और x की घात दो आर. अब हमें इसमें क्या करना है? दस सी आर, हमें x की घात को इकट्ठा करना है। जैसे कि हमें पता है इसमें x दो जगह लिखा है तो हम उन दोनों को एक साथ लिखेंगे। X की घात दस माइनस आर बटे दो माइनस में दो आर. अगर भाग में आधार समान हो तो घात घट जाती हैं। इसी प्रकार तीन की घात में भी आर बटे दो माइनस दस माइनस आर बटे दो, तीन भी यहाँ भाग में है तो इसकी भी घात घट जाएँगी। हमारे पास नीचे क्या बचा? दो की घात आर. अब हम इनको हल करेंगे लघुत्तम समापवर्त्य लेकर। X की घात में इसमें इसका लघुत्तम समापवर्त्य क्या होगा? दो, ऊपर आ गया दस माइनस आर माइनस चार आर. ऐसे ही तीन की घात में भी इनका लघुत्तम समापवर्त्य क्या हो जाएगा? दो और दो का दो। अब इसमें इसका हर समान है तो इसलिए अंश भी समान होगा। अब इनको सरल करने पर हमें क्या मिलेगा? दस सी आर एक्स की घात में क्या हो जाएगा? ऊपर हमारे पास माइनस आर माइनस चार आर है तो वो हो जाएगा माइनस पाँच आर बटे दो। इसी प्रकार तीन की घात यहाँ पर है आर जमा आर मतलब दो आर बटे दो, नीचे दो की घात आर. अब हमारे पास एक आवश्यक बात जो आती है वो क्या है, वो प्रश्न में दी गई है, क्योंकि हमें ज्ञात क्या करना है? X रहित पद। X रहित पद का मतलब क्या होता है? जिस पद में x हो ही नहीं, अगर किसी पद में x ही नहीं होगा तो उसे हम क्या कहेंगे? X रहित पद। मतलब क्या हुआ कि x की घात क्या होनी चाहिए? जीरो। X की घात अगर शून्य होगी तो वो x रहित पद होगा। तो अब हमारे जो x की घात है वो कितनी है? दस माइनस पाँच आर बटे दो, तो वो बराबर किसके होनी चाहिए? जीरो के। अब इसको हल करेंगे तो दस माइनस पाँच आर बराबर जीरो और आर बराबर कितना हो जाएगा? दो। आर का मान कितना हो गया? दो। अब हम अपने पद में आर की जगह क्या रखेंगे? दो। तो क्या पद बनेगा? टी आर प्लस वन बराबर दस सी दो एक्स की घात क्या हो जाएगी? जीरो। जब हम आर की आर की जगह दो रखेंगे तो x की घात क्या हो गई? जीरो। और तीन की घात और नीचे दो की घात दो।
दस सी दो, तीन की घात कितनी बन गई? माइनस तीन, और दो की घात दो का मतलब चार। अब हम इसको हल करेंगे। दस सी दो को दस फैक्टोरियल बटे में दो फैक्टोरियल, दस माइनस दो आठ फैक्टोरियल गुणा एक बटे में तीन की घात तीन कितना होता है? सत्ताईस गुणा चार। ये सत्ताईस नीचे क्यों आया? क्योंकि तीन की घात माइनस में है। अब हमने क्या किया, दस फैक्टोरियल को खोला, दस गुणा नौ गुणा आठ फैक्टोरियल, नीचे दो फैक्टोरियल को खोला, आठ फैक्टोरियल से आठ फैक्टोरियल, आठ फैक्टोरियल से आठ फैक्टोरियल क्या हुआ, कट गया। नौ से सत्ताईस कटा, नौ तो ये सत्ताईस, दो से दस कटा, दो पंजे दस, और हमारे पास उत्तर क्या आया, पाँच बटे, ऊपर तो पाँच बचा और नीचे कितना बचेगा, तीन चौक बारह। दूसरे भाग में भी हमें वैसे ही x रहित पद ज्ञात करना है। तो इसमें भी हमारा सूत्र वही रहेगा, टी आर प्लस एक बराबर है एन की जगह आपके बार कितना है आठ, ए की जगह क्या है एक बटे दो एक्स की घात एक बटे तीन और घात में आठ माइनस are, और बी की जगह कितना है आपके बार एक्स की घात माइनस एक बटे पाँच, उसकी घात में आर. बिल्कुल उसी प्रकार हम इसको भी हल करेंगे। आठ सी आर, घात के ऊपर जब घात होती है तो क्या हो जाती है गुणा, तो वैसे ही करेंगे इसमें भी। पहले तो होगा एक बटे दो की घात आठ माइनस are और x की घात में क्या हो जाएगा आठ माइनस are बटे तीन, और इसी प्रकार यहाँ पर भी x की घात कितनी हो जाएगी माइनस are बटे पाँच। अब इसमें भी वैसे ही x दो जगह है तो हम क्या करेंगे, गुणा में x की घात जुड़ जाएंगी, तो आठ माइनस are बटे तीन जमा माइनस are बटे पाँच। भाग में क्या होता है, घात घट जाती है, गुणा में क्या होता है, घात जुड़ जाती है, और नीचे दो की घात आठ माइनस are ऐसा कैसा।
अब फिर से वही लघुत्तम समापवर्तक लेकर इनको हल करेंगे। आठ सी आर एक्स की घात लघुत्तम समापवर्तक कितना आएगा? तीन और पाँच का पंद्रह। यहाँ हो जाएगा पाँच अठे चालीस माइनस पाँच आर घटा तीन को आर से गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा? तीन आर. और नीचे दो की घात आठ माइनस आर. आठ सी आर एक्स की घात में क्या आएगा अब? इसमें आर आर दो जगह है, इनको इकट्ठा कर लेंगे। चालीस माइनस पाँच और तीन आठ, और नीचे दो की घात आठ माइनस आर ऐसा का ऐसा। अब जैसा कि हमें पता है, इस प्रश्न में भी हमें x रहित पद ज्ञात करना है, तो इसलिए हम लिख लेते हैं क्योंकि x रहित पद, x रहित पद ज्ञात करना है, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, x की घात को शून्य के बराबर रखना पड़ेगा, जिससे कि उसमें से x हमारा हट जाए। जब किसी की घात शून्य होती है तो उसका मतलब क्या होता है, एक। तो अब इसको हम हल करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, r बराबर है चालीस बटे आठ मतलब पाँच। तो इसमें r का मान कितना हुआ, पाँच। तो अब हम क्या रखेंगे, टी आर प्लस एक बराबर एन सी आर ए की घात हमने इस बहुपद को लिया क्योंकि ये हमारा सरलतम रूप है। तो इस प्रकार अब हम इसको हल करेंगे तो क्या आएगा, आठ फैक्टोरियल बटे में पाँच फैक्टोरियल, आठ में से पाँच गया तीन फैक्टोरियल गुणा x की घात जीरो का मतलब एक, दो की घात तीन। अब आठ फैक्टोरियल को खोलेंगे, आठ गुणा सात गुणा छः गुणा पाँच फैक्टोरियल, क्योंकि नीचे पाँच फैक्टोरियल है जिससे कि पाँच फैक्टोरियल से पाँच फैक्टोरियल कट जाए। तीन फैक्टोरियल को खोल देंगे, तीन गुणा दो गुणा एक, दो की घात तीन का मतलब कितना होता है, आठ।
पाँच फैक्टोरियल से पाँच फैक्टोरियल कटा, तीन से छः कटा, दो से दो कटा, आठ से आठ कटा। इस प्रकार हमारा उत्तर कितना बचा? अंश में तो सात बचा है, हर में एक, तो हमारा उत्तर क्या हुआ? सात।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।